हिंदू धर्म को नुकसान पहुंचाने वाले का जीवन हम क्लेशपूर्ण पहुंचा दें, जैसे कि अभी तिहाड़ में हो रहा है। जो भी व्यक्ति हिंदू धर्म को नुकसान पहुंचाएगा, make him pay for his deeds.
Doctor Ratnu ने अभी जो दो सवाल पूछे, इसने मेरे इस विश्वास को और मजबूत किया जो मेरे गुरु कहते हैं कि हमारा मन करता है कि कभी अमिताभ बच्चन से हमारी बातचीत हो पाए, यदि हम उन तक पहुंच पाए तो हम उनसे कहेंगे कि आप एक बार केबीसी में पाँच करोड़ का सवाल ये पूछना कि where the hell are the Hindus busy,
Absolutely, बिल्कुल सही कह रहा है।
क्योंकि हम लोग एक इंग्लिश का वर्ड होता है, मुझे डॉक्टर रत्नू की तरह नहीं आती, मैं इनसे बोल रहा हूँ मुझे सिखा दो so that I can also talk like that, but जो वाली आती है उसी में बोलूंगा। We have become totally indifferent, we don't know what is happening around us. ये जिस राजस्थान से आते हैं वहाँ जौहर का इन्होंने जिक्र किया। जौहर होता था नेक्रोफीलिया से बचने के लिए, और हमको लगता होगा अकबर औरंगजेब के टाइम में होता था। पाकिस्तान हाई कोर्ट का दो हज़ार पंद्रह का जजमेंट है, कोई दस से पंद्रह साल की बच्ची की मृत्यु होती है तो उसके माँ बाप सात दिन उसकी कब्र की रखवाली करते हैं। दो हज़ार पंद्रह Pakistan high court, we are surprised, awestruck होना चाहिए। तो ये वाला, और जो डॉक्टर साहब कह रहे थे कि फॉरेन वैकेशंस में लगे रहिए, तो मैं चाहूँगा आप अपनी स्पीड बढ़ा दें, क्योंकि यूरोप तो यूरेबिया हो ही चुका है ऑलमोस्ट, और अमेरिका में भी एक केजरीवाल आ गया है, तो वो फर्स्ट वर्ल्ड को थर्ड वर्ल्ड ऑलमोस्ट कर ही देगा। मैं एक कविता आप लोगों को बता देता हूं कि जब छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ था तो उस समय ग्राउंड पे सेंटिमेंट क्या था। ग्राउंड रिपोर्ट की बहुत चर्चा चलती है। तो एक कवि हैं साहिर योगेश। साहिर योगेश छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक पे जो लिखते हैं उसे आप लोग ध्यान से सुने। आसेतु हिमाचल प्यार का बंधन खून से जोड़ा जाता है, इस देवभूमि में दानवता का खून निचोड़ा जाता है, इन खेतों में फसल शत्रु के खून से बोई जाती है, और वो तलवार भवानी है जो दुश्मन के खून से धोई जाती है। विश्ववंदनी भारत मां का राज सिंहासन टूटा था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था, वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था। ये सिंहासन रामकृष्ण का, इंद्रप्रस्थ यह धर्मराज का, यह सिंहासन रामकृष्ण का, इंद्रप्रस्थ यह धर्मराज का, साली वाहन चंद्रगुप्त का, पुलकेशिन विक्रमादित्य का, पौरुष अशोक पृथ्वीराज का, गुरु अर्जुन राणा प्रताप का, पौरुषता की परंपरा का महापराक्रमी राजा था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था।
सिंधु नर्मदा गंगा माई, ब्रह्मपुत्र यमुना कृष्णाई, तापी सतलज व्यास गोमती, कावेरी महानदी, भीमा गोदा सरयू पूर्णा, अलक नंदनी गंडक कोयना, सप्त सिंधु सह सरिता संगम राय दुर्ग पे होना था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्र पुरुष शिवराया था। तुकाराम और समर्थ आए, तुकाराम और समर्थ आए, धर्मराज के मार्ग दिखाए, काशी से गागा भट्ट आए, राज्यारोहण मुहूर्त लाए, दुर्ग दुर्ग दखन के गाए, आज हमारे राजा आए, आज हमारे राजा आए। ज्येष्ठ शुद्ध त्रयोदशी का दिन मंगल शुभ आया था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्र पुरुष शिवराया था। यह हिंदू सेंटिमेंट था जब छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्यारोहण हुआ था। हम सब लोगों ने सुना होगा कि छत्रपति शिवाजी महाराज ने अफजल खान का वध किया था।
ये साइकिल चौरासी गाँव है, साइकिल चौरासी गाँव है, वहाँ दस
तो हमें लगता है अफजल खान कोई ऐसी होगा छोटा मोटा छुट भैया टाइप का।
आजीवन कारावास की सज़ा हुई है एक मुसलमान को मारने के चक्कर में।
अफजल खान ने औरंगजेब को बंदी बना लिया था एक युद्ध में।
तो धन देंगे उनको, धर्मांश देंगे।
ये शायद कुछ लोगों को नया पता लगा होगा। आपको बताऊं कि हमारे देश में हिस्टोरियंस हुए कैसे कैसे, उसका एक छोटा सा सैंपल बताता हूं, आप लोग चेक कर लीजिएगा। आईसीएचआर है, Indian Council of Historical Research, उसमें ऐसे दो सेक्शन है, एक ग्रांट इन एड डिपार्टमेंट है, एक पब्लिकेशन डिपार्टमेंट है। तो एक भाई साहब हुए बहुत पहले, आरिफ कंधारी, उन्होंने अकबर के ऊपर तारीख अकबरी नाम से किताब लिखी और किताब लिखी, फिर वो किताब उन्होंने आईसीएचआर में जमा करा दी। तो जब आईसीएचआर में जैसे प्रोजेक्ट आता है, प्रोजेक्ट आपने कंप्लीट कर दिया तो आपको ग्रांट इन एड जो डिपार्टमेंट है वो पैसे दे के भेज देता है, फिर वो किताब छपती है। तो उनकी डेथ हो गई डॉक्टर परमात्मा शरण जी की। उन्होंने आरिफ कंधारी की बुक का इंग्लिश ट्रांसलेशन जो है 1977-78 में करके आईसीएचआर को जमा करा दी। अब उनका बेटा जो सन इन लॉ था वो ढूंढने लगा कि भाई मेरे ससुर जी की किताब छपी हो तो थोड़ा एक होता है ना शो ऑफ करने के लिए भी अच्छा रहता है। तो भाई वो किताब ढूंढने लगा, किताब मिली नहीं। तो आईसीएचआर से पूछा गया कि आरिफ कंधारी का जो इंग्लिश वाला ट्रांसलेशन हुआ था वो आपको मिला? तो उन्होंने बोला यार हम उसको ढूंढ नहीं पा रहे हैं। तो कमेटी बनी, ग्रांट इन एड और पब्लिकेशन डिपार्टमेंट और जो आईसीएचआर में मिडिवल यूनिट के जो डिप्टी डायरेक्टर थे, इन तीन जनों के उसमें एक बंदी कमेटी बनी। उन्होंने कहा कि आप ढूंढिए। तो डिप्टी डायरेक्टर साहब ने कहा कि यार we aren't able to trace that manuscript of doctor Paramatma Sharan, जिन्होंने इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया था आरिफ कंधारी की बुक का। फिर 1992 में राजस्थान यूनिवर्सिटी से एक भाई साहब ने पीएचडी की। जानते हैं गेस what, वो पीएचडी किसने की थी? None other than that eminent historian, deputy director of medieval unit of ICHR, Mister Tasneem Ahmed.
मतलब पीएचडी ही चोरी की कर दी और डिप्टी डायरेक्टर थे आईसीएचआर के मिडिवल यूनिट में, और ऐसे ही नहीं कर दी, जैसे किताब में लिखा जाता है ना, प्रीफेस लिखा जाता है, तो एक और बहुत बड़े वाले एमिनेंट हिस्टोरियन थे, उन्होंने लिखा, मतलब जैसे अगर आप उसको पढ़ेंगे तो ऐसा लिख दिया है कि मतलब पता नहीं कितना बड़ा काम कर दिया, इसकी कितनी जरूरत थी। और तस्नीम अहमद ने जो एक्नोलेजमेंट लिखा है उसमें दो जनों को विशेष thank you बोला है, एक एमिनेंट हिस्टोरियन इरफान हबीब और दूसरे सतीश चंद्रा। सतीश चंद्रा ने हिस्ट्री की भी बुक्स लिखी थी, मीनाक्षी मैम की एक बुक भी है मिडिवल हिस्ट्री की बुक एनसीईआरटी वाली पे। तो इस प्रकार के चोरों ने हमारी हिस्ट्री बुक्स पहले लिखी थी और ये मेन स्ट्रीम थे। इन सब ने आरसी मजुमदार, जदुनाथ सरकार, के एस लाल, इन सब लोगों को ऑब्लिवियन में ढकेल दिया, जिसके कारण हमें नहीं पता आज भी बहुत सारी चीजें।
1968 में ऐसा क्या हुआ कि जो वो न्यास है जिसने 3 एकड़ ज़मीन मुसलमानों को दे दी। आम आदमी को सत्य समझ में नहीं आता, स्वार्थ समझ में आता है। Please pay attention. Man is not motivated by truth, man is motivated by self interest. जब तक हिंदू धर्म को नुकसान पहुंचाना हम बहुत कॉस्टली अफेयर नहीं बना देते, तब तक हिंदू धर्म के शत्रु ये करते रहेंगे। That is the need of the hour कि हिंदू धर्म को नुकसान पहुंचाने वाले का जीवन हम क्लेशपूर्ण पहुंचा दें, जैसे कि अभी तिहाड़ में हो रहा है। जो भी व्यक्ति हिंदू धर्म को नुकसान पहुंचाएगा, make him pay for his deeds.
Vivek Mishra ji, मैं चाहूँगा कि वो आएँ और वोट ऑफ thanks दें।
आप सभी को जय श्री राम। चंदन है इस देश की माटी, तपोभूमि हर ग्राम है, हर बाला देवी की प्रतिमा बच्चा बच्चा राम है। और ये जितने भी लोग इतिहास का, इतिहास के तथ्यों को उजागर कर रहे हैं, हमारे गौरवशाली इतिहास को उजागर कर रहे हैं, उन सब के लिए मैं यही कहूँगा कि इदम नमम इदम राष्ट्राय, या मेरे लिए नहीं या उनके लिए नहीं, ये राष्ट्र के लिए। और ऐसा कार्य प्रोफेसर मीनाक्षी मैम, रत्नू सर जैसे लोग कर रहे हैं। और पिछले अभी जब विमोचन हुआ था Bharat Ka Unkaha Itihas पुस्तक का, उसमें रत्नू सर आए हुए थे और मैंने वही बात रिपीट की थी कि सर आप ऐसा कार्य कर रहे हैं जो पीढ़ियों तक याद किया जाएगा और सबको। और सर का तो ये मानना है कि हिंदू चाहे कहीं का भी हो, उपमहा भारतीय उपमहाद्वीप का हो या फिर कहीं भी रह रहा हो, वो हमारा भाई है। और ऐसा रत्नू सर काफ़ी कार्य कर रहे हैं इस विषय में। तो चूँकि धन्यवाद ज्ञापन के लिए मुझे बुलाया गया है और इसमें धन्यवाद ज्ञापन की पहली कड़ी में प्रोफेसर मीनाक्षी मैम, जिन्होंने जिनको जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि आप इतिहास की सशक्त हस्ताक्षर हैं।
और मुझे बड़ा गर्व महसूस होता है कि इस पुस्तक में जो भूमिका लिखी है वो प्रोफेसर कपिल कपूर जी ने लिखी है। उन वो भी प्रेजेंट टाइम में उनको पद्म विभूषण भारत सरकार ने दिया और पद्मश्री प्रोफेसर मीनाक्षी मैम जिनसे हम पुस्तक का विमोचन करवा रहे हैं, तो हमारे लिए और हम सब के लिए गौरव की बात है। मैम, आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि आप इस कार्यक्रम के लिए आई, आपने समय निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद ज्ञापन की अगली कड़ी में आदरणीय रत्नू सर, जिन्होंने विस्थापित हिंदुओं पर जो काम किया है, विस्थापित हिंदुओं के लिए जो आप काम कर रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है कि सबको कहीं ना कहीं मदद करनी चाहिए उस काम में। और रत्नू सर जिन्होंने महाराणा पे पुस्तक भी लिखी और महाराणा पे आ, कहीं ना कहीं पहले हम ये क्वेश्चन करते थे कि महाराणा प्रताप के पिताजी का क्या नाम है, आ, आप किसी को पता है, तो वास्तव में किसी को जानकारी नहीं थी। लेकिन आज कंडीशन ये है कि ओमेंद्र रत्नू सर की जो पुस्तक है वो कई भाषाओं में प्रकाशित हुई है। और जब सर की पुस्तक मराठी में प्रकाशित हुई थी तो मराठी एक हमारे मित्र हैं श्री भास्कर रिकामे जी, तो उन्होंने सबसे पहले मुझे फ़ोटो जो है भेंट की, हस्ताक्षर की हुई रत्नू सर की, कि सर से आज मैं मिला मराठी पुस्तक के साथ। अभी हाल ही में मराठी में भी विमोचन सर, सर हुआ था शायद। तो इसके लिए आ, मैं मैं तो ये चाहता हूँ कि आ, भारत की सभी भाषाओं में मराठा का जो है अनुवाद हो। हाँ। और इसके लिए प्रभात जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने हिंदी में इसको जो है सबसे पहले हिंदी और अंग्रेजी में इसको प्रकाशित किया। और धन्यवाद ज्ञापन की अगली कड़ी में श्रीकांत जी जोशी, आ, मैं व्यक्तिगत रूप से कहूँ तो श्रीकांत जी जोशी से मैं पहली बार मिल रहा हूँ, हालांकि ऑनलाइन तो हर हफ्ते मिला हूँ पिछले सेशंस में। तो आ, सर आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि महाराणा प्रताप का इतिहास और सिसोदिया वंश का इतिहास आदरणीय रत्नू सर ने जो है R S Dalmia YouTube channel पे सुनाया। और आप सभी जो है मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूंगा कि आप R S Dalmia YouTube channel पे सिसोदिया वंश का पूरा इतिहास सुने। अगर आपके पास आ, समय हो उसके लिए समय निकालें, मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा। और श्रीकांत जी जोशी ने Maratha Itihas पे बात की और Maratha Itihas की सारी कड़ियाँ आपको R S Dalmia YouTube channel पे मिल जाएंगी। तो धन्यवाद ज्ञापन की अगली कड़ी में हम सब आप सबका धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि आपने अपना महत्वपूर्ण समय निकाला एक इतिहास के लिए। और इस पुस्तक के विषय में एक चीज़ मैं आपसे और साझा करना चाहता हूँ कि इस पुस्तक का अभी पिछले 19 फरवरी को शिवाजी छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म दिवस मनाया जाता है, तो उसमें उन इस पुस्तक का हमने कवर लॉन्च किया था। इस पुस्तक का कवर लॉन्च चार राज्यों में एक साथ हुआ। जम्मू कश्मीर में आ, आ, प्रोफेसर अजय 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 सिंह जी ने इसका लॉन्च किया और जेएनयू में इसके इस पुस्तक का भी कवर लॉन्च हुआ। प्रोफेसर जगन्नाथ जी का मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि उन्होंने समय निकाला लॉन्च के लिए। और इस पुस्तक का कवर लॉन्च लाल बहादुर शास्त्री लाल बहादुर शास्त्री संस्कृत यूनिवर्सिटी दिल्ली में भी हुआ और महाराष्ट्र में इस पुस्तक का कवर लॉन्च भास्कर रिकामे जी को द्वारा किया गया। तो आप इन सब का भी मैं, चूँकि यहाँ उपस्थित नहीं है, लेकिन फिर भी मैं उनका धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि एक महत्वपूर्ण कार्य किया उनने इस पुस्तक के लिए। तो अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि चूँकि अभी समृद्धता की बात हो रही थी तो इतिहास कितना समृद्ध है, तो मैम ये प्लिनी ने एक बार कहा था कि सोना कहीं भी खरीदा बेचा जाए और लेकिन वो लौट कर भारत ही आता है। तो ये ये हमारी संपन्नता थी और ये और आज भी, आज हम इतने संपन्न नहीं हैं जितने संपन्न पहले हुआ करते थे, लेकिन वो इतिहास दबाया गया। अगर प्लिनी की जगह अभी ओमेंद्र रत्नू सर बोलते हैं तो कहते हैं साहब ये तो आ, इन्होंने तो ऐसे ही जो है बोल दिया। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी एक टर्म जो है आ, यूज़ करते हैं उन इसके लिए। तो आ, मैं सर एक चीज़ ये मैं कहना चाहूँगा कि मलेच्छों के विषय में जब आपने बात की तो मलेच्छों की बड़ी समस्या है एक कि अरब वाले उनको अपना नहीं मानते और वो हमें अपना नहीं मानते, क्योंकि वो सारे के सारे जितने भी मलेच्छ हैं उपमा भारतीय उपमहाद्वीप में सारे कन्वर्टेड हैं, और जो कन्वर्टेड होता है, जो ओरिजिनल नहीं होता है, वो ज़्यादा जो है पॉपकॉर्न के तरीके से फुलक फुदकता है। तो दिक्कत यही है। तो अंत में मैं अपने सभी मीडिया कर्मियों का भी धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ और सर्वप्रथम रघु सर का धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ जिस जिनके मार्गदर्शन में हम सबने इस कार्यक्रम का आयोजन किया और कार्यक्रम संपन्नता की ओर है। धन्यवाद, आप सभी का धन्यवाद।